आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाउ Hello, so the question says which number will replace the question mark in the following series and guys, series आपके पास है 6, 7, 11, 20 आपको पताना है कि next term यापर क्या होगा तो guys, यहाँ पर जो series हमारे पास है उसको हम लूप note करते हैं आपके पास है 6, 7, 11, 20 और यहाँ पर जो value हो जो भी find करने हैं ठीक है, question mark अब देखिए सबसे पहले series वाले question हम लूप क्या करते हैं हम लूप difference चेक करते हैं आपके हम लूप difference चेक करेंगे कि जो भी term समाने पास है उनके बिशे में difference कितना है ठीक है, तो आपको पता है कि 6 और 7 में कितने का difference है 1 का difference है 7 और 11 में 4 का difference है similarly, 11 और 20 में 9 का difference है अब जैसे में आपर देखा 1, 4 और 9 तो मुझे पता चला कि 1 होता क्या है 1 is basically 1 square 4 आपके पास होता है 2 का whole square 9 क्या होता है 3 का whole square यानि कि जो आपके पास difference है वो कितना है, वो basically n square है difference में आपके पास n square की series है इसका मतलब जो अगला difference होगा वो कितना होगा simply 4 square अब अगर यह 4 square होगा 4 square का मतलब कितना होगा 16 होगा इसका मतलब जो मेरे पास है वो missing term होगा वो कितना होगा that will be simply the last term which was 20 plus the difference जो में ना find तरा है 16 तो अपका अंसर कितना आजागा 36 so guys 36 is the answer कौन सो option में option A में so option A is correct thank you डाउटने डाप यह वाच्साप कीजिए अपने डाउट्स 84444 उपर